Hello everyone, foodies Katta cookwithneelam में आप सभी का स्वागत है। और आज हम बनाएंगे मेथी गोटा, जो बहुत ही आसानी से बन जाता है। अगर इस तरह से हम मेथी गोटा बनाते हैं तो हमारा गोटा बहुत ही सॉफ्ट और जालीदार बनता है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं वेरी इजी मेथड के साथ परफेक्ट मेथी गोटा। सबसे पहले हमें गोटे बनाने का बैटर रेडी करना होगा। उसके लिए मैंने यहाँ पे दो Cup Besan लिया है और दो चम्मच Suji को ऐड करेंगे। दो चम्मच हमने यहाँ पे बारीक कटी हुई हरी मिर्च ली है, जो ज़्यादा स्पाइसी नहीं है, और एक चम्मच साबुत धनिया और एक चम्मच काली मिर्च जिसे मैंने दरदरा पीस लिया था, इसे भी ऐड करेंगे। नमक आपके स्वाद अनुसार और स्वीटनेस के लिए शक्कर को ऐड करेंगे। अभी सभी सामग्रियों को हम मिक्स करेंगे और थोड़ा-थोड़ा पानी इसमें ऐड करते हुए इसका अच्छे से बैटर बनाएंगे। और अभी मैंने यहाँ पे एक Cup methi के पत्ते लिए हैं, जिसे मैंने अच्छी तरीके से वॉश करके फाइनली चॉप कर लिया है, इसे भी हम ऐड कर देंगे। और एक चम्मच हरा धनिया बारीक कटा हुआ। अभी हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ज़रूरतमंद इतना पानी ऐड करते हुए हमने बैटर को बनाना है और हमें ये बैटर को गाढ़ा ही रखना होगा। अभी बैटर रेडी है तो इस पर हम आधा चम्मच Baking Soda डालेंगे और उस पर गरम तेल को स्प्रेड करेंगे। इस प्रोसेस से हमारा गोटा बहुत ही सॉफ्ट और जालीदार बनेगा। और इस तरह से मिक्स करते हुए हमारा मेथी गोटे का बैटर रेडी है। और अब हम एक कढ़ाई में तेल को गरम करने के लिए रखेंगे। तेल के गरम होते ही तुरंत मीडियम साइज़ का गोटा लेकर हम तेल में इस तरह से डालते जाएंगे। और इसे हमें लो फ्लेम पर ही पकाना है और पलटते पलटते हमें इसे फ्राई करना है। हम्म, इसकी खुशबू बहुत ही बढ़िया आ रही है क्योंकि इसमें हमने काली मिर्च और साबुत धनिया ऐड किया था। तो इस तरह से हमारे मेथी के गोटे बनकर रेडी है। तो अभी इसी स्टेज पर हम हमारे गोटे को तेल से निकाल लेंगे और इसी तरह से हम बाकी के गोटे को भी फ्राई कर लेंगे। रियली ये रेसिपी बहुत ही सुपर टेस्टी है और इसे बनाना तो बहुत ही आसान। तो आप भी ट्राई कीजिए इस ठंडी में गर्मा-गर्म मेथी के गोटे।